अस्सलाम वालेकुम फाइव क्लास, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी टीचर टीचर सना काशिफ। आइए आज उर्दू का लेक्चर नंबर 9 लेते हैं। हमने नज़म पढ़ी थी परिंदे की फ़रियाद। परिंदे की फ़रियाद की हमने रीडिंग भी पूरी की थी, उसकी इमला भी कर ली है और उसके अल्फाज मायने भी कर लिए हैं। आज उसका कवायद वाला पेज हमने करना है, जिसमें है हमारे पास साबके लाहके। सबसे पहले सफ़ा सफ़ा नंबर 109 पे है हमारे पास साबका। साबका किसे कहते हैं? किसी लफ्ज़ के शुरू में कोई अलामत लगाकर उससे एक नया लफ्ज़ बना लिया जाता है, जिसको, जिस अलामत को साबका कहते हैं। ठीक है, जैसे करार के शुरू में लफ्ज़ लगा दिया बे तो वो बन गया बेकरार। वज़ू के शुरू में लगा दिया बा तो वो बन गया बावज़ू। तो ये बा और बे क्या हैं? साबके। अच्छा जी, अब ये नीचे हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं जिनको हमने, हमारे पास कुछ साबके दिए हुए हैं, वो साबके हमने मुनासिब जगहों पे लगा के ये फिल इन the blanks पूरी करनी है। इखलाक के साथ हमने लगाया खुश, खुश अखलाक बन गया। बेवकूफ़ के साथ बे लगा दिया बेवकूफ़। ज़र्फ़ के साथ कम, कम ज़र्फ़। फितरत के साथ खुश फितरत। जोश के साथ पुरजोश। समझ के साथ ना भी लगा सकते हैं, ना समझ। ठीक है, यहाँ आप ना भी लिख लें, बे रहने दें। नूर के साथ पुर, लाइक के साथ ना, नालायक, शक्ल बद शक्ल, खुश शक्ल भी लिख सकते हैं। ठीक है, बद रहने दें। मिसाल, बेमिसाल, बदतमीज़, कमज़ोर। ठीक है, ये हो गए हमारे साबके। अब आए अगले पेज पे हैं लाहके। लाहका किसे कहते हैं? किसी लफ्ज़ के आखिर में लगाकर इससे नया लफ्ज़ बन जाए तो उसे लाहका कहते हैं। ठीक है, यानी वो शुरू में लगता था, लाहका साबका शुरू में लगता है, लाहका लफ्ज़ के बाद में लगता है। ये हमारे पास कुछ लाहके दिए हुए हैं और कुछ लफ्ज़ हैं जिनके साथ हमने ये लगाने हैं। जैसे दुकान के साथ दार लगा दिया हमने, साइंसदान, तरक्की याफ्ता, गुलदान, खौफनाक, ख़तरनाक, दौलतमंद, अक्लमंद, सब्ज़ी फ़रोश, मोहल्लेदार, शोहरत याफ्ता, हवादार। ठीक है, यहाँ आज की डेट लगाएं, ये आपने अच्छी तरह लर्न करने हैं। और हम अपना एक अगला लेसन शुरू करेंगे आज, जिसमें हमने रीडिंग करनी है ख़याली पुलाव की। ठीक है, ख़याली पुलाव का मतलब है हर वक्त नामुमकिन बातें सोचते रहना। आइए इसकी रीडिंग शुरू करते हैं। ये है शेख चिल्ली के बारे में कि वो एक बेवकूफ़ नौजवान था, हर दर्जे का काहिल और काम चोर था, मगर ख़याली पुलाव पकाने और शेखियाँ भिगाड़ने का माहिर था। मतलब हर वक्त शोखियाँ ही मारता रहा, जिसको हम अपनी आसान अल्फाज में कहते हैं। उसका बूढ़ी माँ के सिवा और कोई ना था। माँ भी शेख चिल्ली की इन हरकतों की वजह से बहुत परेशान रहती थी और चाहती थी कि वो कोई काम काज करके घर के हालात बदले, मगर शेख चिल्ली को तो सिर्फ बड़े बड़े ख्वाब देखने की आदत थी। शेख चिल्ली का असल नाम मोहम्मद रमज़ान था।
ठीक है? अब पहला मंजर क्या है शेख चिल्ली के घर का कि शेख चिल्ली अपने घर में बैठा ख्याली मंसूबे बना रहा है। माँ एक टोकरी हाथ में लिए कमरे में दाखिल होती है। माँ गुस्से से, अरे कमबख्त निखट्टू, सारा दिन यूं ही घर में पड़ा रहता है, कभी कोई काम काज भी कर लिया कर। आगे से शेख चिल्ली क्या कह रहा है मुस्कुराकर, नाराज़ क्यों होती हैं अम्मी जान? आप देखिएगा एक दिन आएगा जब हर जगह आपके बेटे के चर्चे होंगे। चर्चे होंगे यानी आपका बेटा मशहूर हो जाएगा। आप जहाँ से गुजरेंगी लोग कहेंगे वो देखो शेख चिल्ली की माँ जा रही है। माथे पर हाथ मारकर माँ क्या कहती है, वो तो अब भी कहते हैं कि देखो वो शेख चिल्ली की माँ जा रही है, जिसका बेटा काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। शेख चिल्ली माँ को दिलासा देते हुए, हौसला देते हुए, तसल्ली देते हुए, अरे अम्मा आप बिल्कुल फिक्र ना करें, सभी बड़े लोगों को पहले तंज का निशाना बनाया जाता है, उनका मजाक उड़ाया जाता है, फिर एक दिन ऐसा भी आता है। शेख चिल्ली की माँ क्या कहती है उसकी बात काट कर, मगर आज ऐसा दिन आ गया है कि घर में पकाने के लिए आटे की चुटकी भी नहीं, बड़ी मुश्किल से मुर्गी के ये दर्जन भर अंडे जमा किए हैं, इन्हें बाज़ार में बेच कर आओ ताकि कुछ पैसे आएँ और खाने पीने का बंदोबस्त हो सके। अंडों की टोकरी वो शेख चिल्ली को देती है। शेख चिल्ली बड़ी फर्माबरदारी से, अच्छा अम्मा जान, मैं यूं गया और यूं आया। चुटकी बजाकर वो इशारा करता है और टोकरी लेकर बाहर निकल जाता है। यहाँ ही रीडिंग आज तक करनी, आज यहीं तक करनी है, यहाँ आज की डेट लगा लें। और सफ़ा नंबर 123 पे देखें इसके अल्फाज मायने, ये आपने अच्छे से लर्न करने हैं और लेसन में इसके वर्ड्स ढूंढ के वहाँ अल्फाज मायने लेसन के ऊपर लिखने हैं आपने, ठीक है। चलें, अल्लाह हाफिज़।